Guys, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे NIFTY 50 के बारे में कि कल क्या मार्केट में हो सकता है, कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट हैं और कौन से लेवल पे आपको ध्यान देना, वो सारी बातें करेंगे। उससे पहले हम थोड़ा आज का देख लेते हैं। तो आज मार्केट की ओपनिंग सही हुई, लेकिन धीरे धीरे मार्केट पूरे दिन नीचे की तरफ चलता चला गया एंड जो लो बनाए वो आप देख सकते हैं 17,900 के नीचे भी मार्केट एक टाइम पे गया, बट वहाँ से इसको 100 पॉइंट की लास्ट टाइम में रिकवरी देखने को मिली। बट दिक्कत ये हुई कि जो क्लोजिंग हुई है मार्केट की वो 18,000 के ऊपर ना होके 18,000 के नीचे क्लोजिंग दिया है, वो एक टेंशन वाली बात है मार्केट के लिए। इसके अलावा हम देखते हैं कि ग्लोबली अभी मार्केट क्या कर रहे हैं, उसी हिसाब से कल अपना मार्केट भी रह सकता है। सो, अगर हम अभी ग्लोबल मार्केट की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं कि नैस्डैक और डाउ जोन्स, एक बार मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ, उनके कुछ अच्छे हालात तो दिख नहीं रहे। डाउ जोन्स एक परसेंट नीचे है और नैस्डैक 1.43%, यानी कि जो ओवरऑल सिनेरियो है फ़िलहाल तो अच्छा नहीं लग रहा है कल के मार्केट के लिए, अपने मार्केट के लिए कि हमारा मार्केट कल क्या करेगा क्या नहीं। अच्छी बात यह है कि हमारा जो क्रूड ऑयल है वो नीचे आ रहा है, उसकी वजह से हमारे जो एफएमसीजी सेक्टर है या फिर पेंट सेक्टर है वो उनमें हमें ज़्यादा गिरावट नहीं देखने को मिलेगी, या बोला जाए कि ऊपर की तरफ जाएंगे। आज भी आपने देखा होगा एफएमसीजी सेक्टर ऊपर की तरफ था, अगर आपका कोई इन्वेस्टमेंट है उसमें तो आपके लिए अच्छी बात है। अब हम सीधा जाएंगे NIFTY 50 के चार्ट पे एंड चार्ट को डिस्कस करेंगे और देखेंगे कल क्या हो सकता है और हमें किन लेवल्स पे बहुत खासा ध्यान देना है कि अगर उन लेवल्स के ऊपर नीचे मार्केट जाता है तो आपके लिए पैसा बनाने की अपॉर्चुनिटी बनेगी। सो आप देख सकते हैं ये हमारा NIFTY 50 का डेली चार्ट एंड जो लोग पहली बार आए उनको मैं बता दूं ये एक ट्रेंड लाइन है जिसको मैं अभी तक मान के चल रहा हूं। आप लोगों को पता नहीं कि आप कौन से लेवल्स देख रहे हैं या क्या देख रहे हैं, बट अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल विजिट कर रहे हैं तो एक ये है जिसको मैं मान रहा हूँ फिलहाल कि यहाँ पर अपना मार्केट ने सपोर्ट भी लिया है काफ़ी बार और रेजिस्टेंस भी फेस किया है। अब क्या हो सकता है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं कि मार्केट ने तो तोड़ दिया है 18,000 का लेवल, तो जो नेक्स्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स हो जाते हैं, देखिए मैंने आपको पहले भी बताया है कि लोअर हाई लोअर लोस का फॉर्मेशन चल रहा है। लोअर हाई लोअर लोस कैसे, वो मैं आपको बताता हूँ। एक सेकंड रुकिए because screenshot लेने की ज़रूरत मुझे पड़ेगी। तो हमारे मार्केट ने जो हाई लगाया था रिसेंट वो था हमारा ये हाई, वहाँ से हमने देखे लोअर हाई लोअर लोस और ये फॉर्मेशन था। उसके बाद काइंड ऑफ एम फॉर्मेशन हुआ है, उसको भी इसने तोड़ दिया है। तो ये एक टेंशन वाली बात है। लोअर हाई लोअर लोज में आप देख सकते हैं कि इस तरह का कुछ पैटर्न बनता चला जाता है। जब तक ये रिवर्स नहीं होगा तब तक कुछ नहीं हो सकता। और रिवर्स कहाँ से हो सकता है वो मैंने आपको पहले ही पॉइंट बता रखे हैं। 18,250 ये वाली जो कैंडल है, अगर आप इसको जूम करके देखेंगे, मैं वापस से आपको दिखाता हूँ, थोड़ा और पास ले जाता हूँ चार्ट के।
सिर्फ पिछले छः से सात दिन की बात करेंगे। सो, ये है आपके लेवल्स। यहाँ पर एक बार नहीं, यहाँ पर दो बार आपको रेजिस्टेंस फेस करने को मिला है पिछले चार से पाँच दिन के अंदर, जब मार्केट ने शार्प रिकवरी दिखाई थी कुछ दिन पहले। ये लेवल से एक तो आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है ये ये इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा है, सत्रह हज़ार सात सौ पचास का, ठीक है। मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो अठारह हज़ार का लेवल है वो एक सेंटिमेंटल सेंटिमेंटल बिहेवियर है कि मतलब तोड़ भी सकता है, नहीं भी तोड़ सकता है। जैसे उन्नीस हज़ार का लेवल है, जब उन्नीस हज़ार मार्केट पहुंचेगा तो वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग चालू हो जाएगी। वैसे ही अठारह हज़ार का भी लेवल होता है। तो सत्रह हज़ार सात सौ पचास ये आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल हो जाएगा, बिकॉज वहाँ से लास्ट टाइम आपको शार्प रिवर्सल देखने को मिला था। देन ऊपर की बात करें तो ऊपर आपका लिए जो लेवल्स हैं वो हैं अठारह हज़ार दो सौ पचास के। मैं पिछले तीन दिन से आपको बताता हुआ आ रहा हूँ, ये लेवल्स आप याद करके रख लीजिए। इन दोनों के बीच में हमारा आ रहा था अठारह हज़ार, हम सोचे थे अठारह हज़ार जब तक नहीं तोड़ेगा तब तक कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बट अठारह हज़ार जब तोड़ दिया तो अब हमारे लिए जो अल्टीमेट फाइनल जो लेवल बचा है वो बचा है ये, जो कि बनता है सत्रह सात सौ पचास। अगर आपको ऊपर के लिए कुछ प्लान करना है तो आपको वेट करना पड़ेगा ये लेवल्स का। जब तक डेली कैंडल इसके ऊपर क्लोज नहीं होती है जाके, तब तक आप ऊपर के लिए बिल्कुल मत सोचिए। एंड नीचे की बात करें तो नीचे देखिए, मैंने आज भी आपको बोला था कि अठारह हज़ार के नीचे अगर कोई पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज करती है, वहाँ आप एक ट्रेड ले सकते थे और आपका पैसा बन जाता। लेकिन आपने ये भी देखा कि वापस हमें लास्ट टाइम में शार्प रिकवरी देखने को मिली, तो बहुत सारे लोग यहाँ पे ट्रैप भी हो गए होंगे, क्योंकि ये हो ऐसा नहीं है कि रिकवरी दिखा दी तो कल हमारा मार्केट अठारह हज़ार सौ पहुँच जाएगा, ऐसा नहीं होगा। ये ट्रैप भी हो सकता है जो बहुत सारे लोगों को लगेगा नहीं नहीं अभी तो मार्केट ऊपर जाएगा, बट शायद वैसा ना हो। ऐसा मुझे लग रहा है कि ये एक ट्रैप की तरह काम कर सकता है। सो, आपके लिए फिर से बता दूं, लेवल्स की बात करूं, अगर कल भी हमारा मार्केट अठारह हज़ार के नीचे ओपन होता है, गैप डाउन अगर ओपनिंग देगा तो आपके लिए वैसे ही पैसा बनाना मुश्किल हो जाएगा नीचे। बट अगर नॉर्मल आपका मार्केट ओपन होता है और फिर पंद्रह मिनट की कैंडल अठारह हज़ार के नीचे ही रहती है तो आप नीचे की तरफ एक ट्रेड ले सकते हैं। डेली टाइम फ्रेम है जो आप देख रहे हैं, मैं इसके नीचे नहीं जाऊंगा कि आपको पाँच मिनट या पंद्रह मिनट के चार्ट पे जाके बताऊं। जो बड़े बड़े लेवल्स हैं वो आपको मैंने बता दिए। अठारह हज़ार दो सौ पचास के ऊपर मार्केट बुलिश होगा और सत्रह हज़ार सात सौ पचास के नीचे मार्केट और ज़्यादा निगेटिव, और ये निगेटिविटी जा सकती है सत्तर हज़ार पाँच सौ और सत्रह हज़ार, ये आपके लेवल्स ओपन हो जाएंगे, फिर मार्केट और ज़्यादा नीचे तक जा सकता है। इस बात पे आपको रखना है ख्याल। एंड इस वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप आप लोगों को कुछ पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और कुछ क्वेश्चन हो तो मेरे से पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में, उसके आंसर आपको करके दे दूंगा। Thank you so much.